बड़हिया यानि बड़े हिर्देवाला यही गुन पाया जाता है यहां के मूल निवासियों में और शुरुवात में इसी जाती के लोग यहां रहते भी थे जिस वजह से इस छेत्र का नाम बड़हिया पड़ा और यहां के निवासी माशक्ति के उपासक हैं बड़हिया छेत्र में स्थित है मा बाला सुन्दरी का अती प्राचीन मंदिर यहां के ख्याती ग्यान पीठ और शक्ति पीठ दोनों धाराओं में विख्यात है शक्ति पीठ के रूप में मा जगदंबा स्थान है जहां माता के विभिन रूपों की पूजा अर्चन होती है जिसके कारण बड़हिया का नाम शक्ति धाम बड़हिया पड़ा भगवती त्रिपुर सुन्दरी देवी दुर्गा की ही विविध रूपों में से एक है मात्रिपुर सुन्दरी नाम के ही अनुसार समस्त देवियों में अपूर्व सुन्दरी है बड़हिया के लोगों का भी यही मानना है कि यहां का जन जीवन देवी की कृपा से ही सदा समरिद और सुरक्षित रहा है भक्त शिरोमनी श्रीधर ओजा यही वो शक्स हैं जिनके भक्ती से माता यहां विराजमान हुई है यह मा वैशनो देवी के बहुत बड़े उपा सकते इसलिए मा ने उन्हें एक बार दर्शन भी दिये और उनसे कहा कि तुम अपने गाउं जाओ मैं वहां आऊंगी तब के समय में इस मंदिर के नजदिक से ही गंगा बहा करती थी इसके तठ्ध के तौर पर भागवत में एक वचन आया है कि गंगा के तठ्ध पर भगवती का एक सिद्ध पीठ है जिसे मंगला पीठ कहा जाता है और यह भी माना जाता है कि पूरे भारत वर्ष में गंगा के किनारे इस पीठ के सिवा कोई और मंगला पीठ नहीं है जब स्रीधर ओजा ने मा से यहां सदैव के लिए विराजमान होने की जिद की तो मा ने उनसे दो शर्ते ली प्रथम शर्त में मा ने गंगा की मिट्टी की पिंडी में निवास करने की इच्छा प्रकट की और दूसरी शर्त में श्रीधर ओजा को जल समाधी लेने का आदेश दिया और इस प्रकार देवी की प्रेड़ना से मृतेका की चार पिंडियां पधारी गई इन चार पिंडियों में क्रमशा, त्रिपुर सुंदरी, महाकाली, महालक्षमी और महासरस्वती विराजमान है फिर स्रीधर ओजा के जल समाधी लेने के बाद भक्तों ने पांचवी पिंडी भी इस्थापित कर दी अब इस बड़े मंदिर में वस्थित कुल पांच पिंडियों का पूजन होता है जैसे इस मंदिर का अस्थापना बाबा सिर्धरोजा ने कराया था जो कास्मीर में बैशनो देवी का अस्थापना आप बाबा सिर्धरोजा का नाम सुने होंगे तो उनको सुखद स्वपन में बोला गया था कि आप बरहिया के हैं आप अपने जन भूमी को लोट जाएं यह यहां जो है गंगा का धारा परवाहित होता था और हमारे सिद्धा असमसानी पुरूस थे पहुंचे हुए थे तो वो ध्यान किये और उनको बरहिया में ही दर्शन हो गए एक अगनी के खापर में परज्वलित होते हुए वो जा र जा जाए तो बाबा सिर्धा अब का बोले मां कितुम जल समाधी ले लू तो जल समाधी ले लिए और तभसे यहां जो भी सर्फदन से फ्रीत लोग आते हैं तो बाबा सिर्धा अचा का नाम ले करके वो घ भरकand साभ, बेक बिख निर्वीक दोहाय तिरपूर के आगयां से धर हो जाके बस इतना ही कहा जाता है और जल जैसे ही कंट के भीतर जाता है वो फिक वजाता है बहुत दूर दूर से आते हैं जहां तक माता का महिमा है जो जानते हैं वो आते हैं कहीं हाथ नहीं लगाना है उसको सिर्फ यहां मंगल बार और सनी बार को मंदिर में ज़्यादा भीजे लगभग 5,000-10,000 लोग आई जाते हैं मंगल और सनी बार को जी और ओर अओर यहांका रहत समय कुवां इस कुएं का पानी रहस समय इसे लिए है क्योंकि इस पानी से यहां सर्प दंत से पीडित मरीजों को ठीक किया जाता है मंदिर के उपरी भाग में कई अन्य देवी देवताओं की प्रतिमाय स्थापित हैं और चारो ओर मंत्र शुभायमान है कालांतर में मंदिर का खुद का धर्मशाला भी है जहां शादी विवाह में सम्मेलित परिवारों दूर दूर से आये भक्त जन और साधू संत महात्मा के रुकने की उत्तम विवस्था है कुमारी रूप में यहां बाला रूप में यहां साधी विवाह होता नहीं था मनें वहां साधी विवाह झाल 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 मंदिर खुलने का सवेरे पांच बजे से है, सरकारी फूजा तीन बजे से स्टार्ट हो जाता है, पांच बजते बजते पट खुल जाता है आम पब्लुके. बंद होने का समय? बंद होने का रात्री नो बज़े और आरती का समय? आरती का समय सारे साथ बज़े साम को है और सुबह को वही पांच बज़े के अंदर हो जाता है आरती को. सब्सक्र का समय और समय को.